गुप्त भक्तों का प्रमाण 3000 है विद्यमान, लीला कर रहे भारत के भूमि में, सत मनुष्यों को है उनका पहचान। पंचसखाओं ने bhavishya malika के अनेकों ग्रंथों में 3000 गुप्त भक्तों के विषय में कहा है, जो कि वर्तमान के kaliyug में Kalki Avatar के लीला में मुख्य भूमिका निभा रहे हैं। कोई वैज्ञानिक है, कोई पुलिस में है, कोई राजनीति में है, कोई व्यापारी है, कोई नौकरी करता है, कोई किसान है, कोई तपस्यारत है, तो कोई मानसिक रूप से पागल भी है। अलग अलग क्षेत्र, अलग अलग राज्य, परंतु उद्देश्य केवल एक, kaliyug का अंत।
जय और पराजय का विचार छोड़ के कर्तव्य पर ध्यान दो, डर अपने आप दूर हो जाएगा।
फेक bhavishya malika के किताबों से, फेक bhavishya malika के चैनल्स एवं प्रचारकों से सावधान रहे। bhavishya malika के सत्यता का प्रामाणिक वीडियो आपको पिन्ड कमेंट एवं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। kaliyug केवल नाम आधार, अर्थ kaliyug के कलिग्रासित समाज से केवल नाम ही आपको उद्धार कर सकता है। ये बात आप सबने किसी कथावाचक या दिव्य गुरुओं के मुख से अवश्य सुना होगा, परंतु इसका अर्थ आखिर है क्या? नाना मुनि नाना मत देते हैं। कोई कहता है त्रिसंध्या करो, कोई कहता है माधव का नाम जपो, कोई कहता है सीताराम का नाम जपो, कोई कहता है राधे राधे का नाम जपो, और इन सभी में असली मूल तत्व कहीं खो जाता है। संत गुरु अच्युतानंद समेत महान संत गुरु वेद व्यास जी ने भी कहा था कि kaliyug में एक भक्त बनने के लिए ना तुम्हें साधना की आवश्यकता है, ना ही तपस्या की, ना यंत्र तंत्र के विद्या की आवश्यकता है, तो केवल नाम जप की। हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। स्वयं महाप्रभु jagannath जी के अवतार चैतन्य महाप्रभु जी के द्वारा प्रकाशित इस महामंत्र में छुपा है ब्रह्मांड का सबसे मूल तत्व त्रिबीज तत्व, ब्रह्मा विष्णु महेश्वर बलभद्र सुभद्रा jagannath हरे राम कृष्ण। इस ब्रह्मांड का अस्तित्व तब संभव होता है जब ये त्रिबीज तत्व एकत्रित होते हैं, और यदि हम इसी त्रिबीज तत्व का जाप प्रत्येक दिन करें तो हमारा आत्मा उस परमात्मा से जुड़ जाता है। पाप पुण्य सब समान हो जाता है, माया अस्तित्व सब एक हो जाता है, आत्मा से परमात्मा का मिलन हो जाता है। तुम इस kaliyug में जितना पूजा पाठ कर लो, जितना तपस्या कर लो, तंत्र विद्या का जितना भी प्रयोग कर लो, कुछ काम नहीं आने वाला। परंतु यदि तुम हरे राम हरे कृष्ण महामंत्र को अपने हृदय से भक्ति भाव के साथ जाप करोगे तो परिणाम तुरंत मिलने लग जाएंगे। ये संसार आपसे या मुझसे नहीं चलता, ये संसार धन से नहीं चलता, ये संसार बल से भी नहीं चलता, ये संसार फ्रीक्वेंसी अर्थ आवृत्ति के आधार पर चलता है। सत्य का फ्रीक्वेंसी कुछ अलग था, त्रेता का भी अलग था, द्वापर का भी अलग था, kaliyug का भी अलग है। इसी कारण हमें युगों के अनुसार ही स्वयं के फ्रीक्वेंसी को उस ब्रह्मांड के फ्रीक्वेंसी के साथ मिलन करना है, यानी मैच करना है। ढोंगियों का दल ये सब नहीं बताते, क्योंकि इनको तो बस अपना दुकान चलाना है, अपने बेटे को कल्कि बनाकर लोगों को लूटना है, मनगढ़ंत बातें बोलकर अपना प्रचार करना है, क्योंकि इन्हें लगता है कि लोग तो मूर्ख हैं, क्या ही समझ पाएंगे। और तो और लोगों को सत्य धर्म का सीख देने की बजाय उन्हें दूसरों के प्रति हिंसा करने को सिखा रहे हैं। लोग भी मूर्ख हैं, क्योंकि इन पर कली का भूत इस कदर सवार है कि इन जैसे पाखंडियों के चक्कर में आ जाते हैं और अपने कर्तव्य पथ से भटक जाते हैं। खैर, हमें क्या, जिसको खाई में गिरना है वो तो गिरेगा ही। इंटरनेट पर हमारा ये परिवार एकमात्र ऐसा परिवार है जहां पे ब्रह्म एकाक्षर, त्रिबीज तत्व, शरीर तत्व, परम ब्रह्म तत्व तथा ब्रह्मांड के अलग अलग महागुप्त तत्वों पर चर्चा किया जाता है, वो भी अत्यंत सरल भाषा में, जो कि इस kaliyug के अंधकार में कहीं खो चुके थे। आज के अध्याय का विषय वस्तु है भक्तों के विषय में। 600 वर्ष पूर्व bhavishya malika के माध्यम से पंच सखाओं में श्रेष्ठ संत गुरु अच्युतानंद जी ने कहा था कि ଗୁପତ ଭକତ କାହିଁ ନ କହିବୁ ଗୁପତେ ଗୁପତ କର, ତିନି ଶସ୍ରେ ସାରା ଗୁପ୍ତେ ଠାବ କର ଲୀଳା ଭୂଇଁ ଅଗୋଚର। ଦୁଷ୍ଟ ଜନମାନେ ଉପହାସ କରି ଭକ୍ତଙ୍କୁ ନିନ୍ଦୁଥିବେ, ଭକ୍ତଙ୍କ କଥା ଭକତେ ଜାଣନ୍ତି, ଅନ୍ୟ କେହି ନ ଜାଣିବେ। अर्थ, गुप्त भक्तों का प्रमाण 3000 है विद्यमान, लीला कर रहे गुप्त रूप से होगा उनका अपमान, केवल सत्य मनुष्यों के अलावा किसी को नहीं मिलेगा उनका पहचान। इस वाणी के माध्यम से गुरुदेव ने 3000 भक्तों के विषय में कहा है, जो कि वर्तमान भारत के भूमि पर पुनर्वार जन्म लेकर आए हैं Kalki Avatar के लीला में भाग लेने के लिए। कोई वैज्ञानिक है, कोई पुलिस में है, कोई राजनीति में है, कोई व्यापारी है, कोई नौकरी करता है, कोई किसान है, कोई तपस्यारत है, तो कोई मानसिक रूप से पागल भी है। अलग अलग क्षेत्र, अलग अलग राज्य, परंतु उद्देश्य केवल एक, kaliyug का अंत एवं सतयुग का आरंभ। इन 3000 मुख्य भक्तों के अलावा और भी अनेकों गुप्त भक्त हैं। हाँ, उनका कर्म भले ही कल्कि लीला से संबंधित नहीं है, परंतु गुण, व्यवहार एवं आत्मा से वो भी भक्त हैं। गुरुदेव ने कहा था कि चीन जे जापान जर्मनी ଦେଶରେ ବହୁ ଭକ୍ତ ଜନ୍ମିଥିବେ, ଇଟାଲୀ ସହରେ ଦାରୁ ବ୍ରହ୍ମ ସ୍ଥାପି ନିତ୍ୟ ଲୀଳା ଆଚରିବେ। ସେଦିନ ବିଲାତେ ଚମକ ପଡ଼ିବ, ମରିବେ ଗୋରୁ ମଇଁଷି, ବିଦ୍ୟାଳୟ ଛାତ୍ର ଯୁଦ୍ଧ ବିଦ୍ୟା ଶିଖି କରିବେ ଘୋର ଅନୀତି। अर्थ, चाइना, जापान, जर्मनी जैसे देशों में अनेकों भक्त होंगे। इटली देश में jagannath जी का स्थापना करके नित्य लीला करते रहेंगे। तब विदेशों में भारी संख्या में गोवंश मारे जाएंगे, छोटे छोटे बच्चों को युद्ध विद्या सिखाते रहेंगे। इस भविष्यवाणी के अनुसार भारत के बाहर भी अनेकों भक्त हैं जो सतयुग के मार्ग पर धर्म का पालन करके युग परिवर्तन के लीला को आगे बढ़ा रहे हैं। आप सबने अवश्य इस्कॉन के विदेशी भक्तों को देखा होगा, कितने स्वच्छ भाव और आदर से उन्होंने सनातन को अपनाया है। उनके भक्ति को देखकर मन आनंदित हो जाता है। मैं इस्कॉन नामक संगठन का समर्थन नहीं करता, ना ही उनका प्रचार कर रहा हूं। मैं केवल और केवल भक्तों के विषय में कह रहा हूं, जो रंग में भले ही हमसे अलग हैं, परंतु कर्म एवं धर्म के आधार पर सनातनी हैं।
हमारा ये शरीर एक यंत्र है और शरीर के अंदर उपस्थित आत्मा मूल तत्व है। शरीर समय समय पे बदलता रहता है, परंतु आत्मा आदि अनंत काल तक जीवित रहता है, क्योंकि आत्मा ब्रह्मांड के मूल तत्व अर्थ सोल ऑफ द यूनिवर्स परम ब्रह्म का एक अंश होता है। चाहे अवतार हो या देवी देवता, चाहे असुर हो या मनुष्य, चाहे पेड़ पौधे हो या जानवर, सबका अंत एक ना एक दिन निश्चित होता है, परंतु आत्मा अमर है क्योंकि इसका कभी अंत नहीं होता। कर्म के आधार पर एक नए शरीर में एक नया जीवन मिलता रहता है या फिर कर्म के आधार पर उसी परम ब्रह्म में समा जाता है, जिसको हमारे शास्त्रों में मोक्ष की प्राप्ति कहा गया है। अब अंतिम विचार या फिर निर्णय आपको लेना है। शास्त्रों में वर्णित तथ्यों पर विश्वास करके स्वयं को परिवर्तित करके एक उच्च कोटि का स्थान प्राप्त करना है या फिर पाखंडियों के चक्कर में आकर स्वयं को बर्बाद करना है। क्या आप बता सकते हैं कि कौन से देश के प्रधान को उनके विपक्ष के सांसदों ने भारत के प्रधान से माफी मांगने के लिए कहा है? जल्दी से उत्तर कमेंट कर दीजिए, क्योंकि सही उत्तर देने वालों में से एक का नाम मैं कल के वीडियो में प्रकाशित करूंगा। पिछले अध्याय में मैंने पूछा था कि हाल ही में भारत के कौन से राज्य के चीफ मिनिस्टर घोटाले में आरोपी बनने के बाद अरेस्ट हुए हैं। सही उत्तर है झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन। विजेता का नाम है विजय अटवाल। हमारे परिवार से जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आप भी इस परिवार का हिस्सा बने, लाइक शेयर सब्सक्राइब करें ताकि सच हर घर तक पहुंच पाए। जय jagannath, जय पंचसखा, जय हिंद।